नवपाषाण काल की विशेषताएं। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम सोनिया है। आज हम बात करेंगे नवपाषाण काल में मनुष्य ने किन किन चीजों का आविष्कार कर लिया था। Characteristics of new stone age. यह उत्पादक के रूप में मैन एज फूड प्रोड्यूसर। नवपाषाण काल मनुष्य के जीवन का बहुत महत्वपूर्ण काल था। इस काल में उसने अनेक खोजें की। अब उसके जीवन में सरलता आने लगी थी। इस काल में मनुष्य की प्रमुख उपलब्धियां खाद्य उत्पादन का आरंभ, पशुओं के उपयोग की जानकारी और ग्राम्य जीवन का विकास मानी जाती है। सबसे पहले मनुष्य ने कृषि करना सीखा। इस नई कृषि जीवन पद्धति का एक महत्वपूर्ण परिणाम या जनसंख्या में वृद्धि प्राप्त अवशेषों के आधार पर कहा जा सकता है कि उस समय ग्रामीण बस्तियों का आकार बहुत बड़ा हो गया होगा और जनसंख्या में वृद्धि हो गई होगी। इतिहासकारों का मानना है कि कृषि की कोई भी फसल किसी अन्य फसल की वंशज होती है। नवपाषाण काल के आरंभ में मनुष्य ने गेहूं की वन्य किस्म की उपयोगिता को पहचाना और इसे खेती के योग्य बनाया गया, जिससे कृषिजन्य गेहूं का उद्भव हुआ। आजकल इस विषय पर शोध कार्य हो रहे हैं कि किस प्रकार मनुष्य ने जंगली फसलों को स्वयं खेतों में उगाना आरंभ किया, फिर वे फसलें संसार के विभिन्न क्षेत्रों में कैसे पहुंच गई। यह एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, परंतु यह मत दृढ़ता से स्थापित हो चुका है कि वन्य पेड़ पौधों का कृषिजन्य किस्मों से गहरा संबंध है। ये समझा जाता है कि पशुपालन और कृषि विश्व के एक ही स्थान पर आरंभ हुई होगी और यहीं से दूर दराज के क्षेत्रों में पहुंच गई होगी। नवीन शोधों से ये भी ज्ञात होता है कि मानव विश्व के विभिन्न स्थानों पर स्वतंत्र रूप से अपने अपने क्षेत्रों की प्रमुख फसलों के सहारे खाद्य उत्पादन की अवस्था तक पहुंच गया होगा। पशुओं को पालतू बनाने की समस्या के विषय में भी यही बात कही जा सकती है। उदाहरण के लिए, पशु उन्हीं क्षेत्र में पालतू बनाए जा सकते थे जिन क्षेत्रों में उनकी उपलब्धता अधिक हो। अब प्रश्न यह उठता है कि मनुष्य ने कृषि करना पहले आरंभ किया था या पशुपालन। विद्वानों का मानना है शायद ये दोनों प्रक्रियाएं साथ साथ आरंभ हुई होंगी, परंतु ये भी संभव हो सकता है कि पहले पशुपालन आरंभ किया होगा। भारत में सिंध और बलूचिस्तान की सीमा पर कच्छ मैदान में मेहरगढ़ नामक स्थान से कृषि व फसलों का पहला प्रमाण प्राप्त हुआ है। किस क्षेत्र में कृषि कब आरंभ हुई और पहले पशुपालन आरंभ हुआ या कृषि करना, इस विषय में स्रोतों के अभाव के कारण निश्चित रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता। वास्तविक बात यह है कि हम नवपाषाणकालीन अर्थव्यवस्था के विषय में बहुत कम जानते हैं।
कृषि का आरंभ, स्टार्टिंग ऑफ एग्रीकल्चर। नवपाषाण काल में मनुष्य ने कृषि करनी आरंभ की। यह अनुमान लगाना कठिन है कि मनुष्य ने कृषि का आरंभ कैसे किया। ऐसा माना जाता है कि जब जलवायु में घोर परिवर्तन हो रहे थे तो जंगल समतल भूमि में परिवर्तित होते जा रहे थे। अब मनुष्य ने घास और फलों के बीज इकट्ठे करने आरंभ कर दिए। उसने इन बीजों को सुरक्षित रखने के लिए उन्हें अपने निवास स्थान के पास एक दिन भूमि में गड्ढा खोदकर दबा दिया। वह ऐसा करके भूल गया। कुछ दिनों पश्चात मनुष्य का उस समय आश्चर्य का कोई ठिकाना नहीं रहा जब उसने देखा कि बीज पौधों के रूप में उगाए हैं। वो उन पौधों की रक्षा करने लगा और उनमें पानी आदि डालने लगा। कुछ दिनों पश्चात उन पौधों पर फल लगने लगे। यहीं से विश्व में मनुष्य के द्वारा कृषि करने का आरंभ माना जाता है। कृषि करने के आरंभिक अवशेष पश्चिमी एशिया, ईरान, उत्तरी अफ्रीका तथा मिस्र से प्राप्त हुए हैं। कृषि के द्वारा मनुष्य गेहूं, चावल, जौ, चना, मक्का, दालें तथा विभिन्न प्रकार की सब्जियों व फल आदि उगाता था। कृषि करने से मनुष्य के जीवन में स्थिरता आ गई थी। आरंभ में वह हाथ से कृषि करता था, परंतु धीरे-धीरे उसने पशुओं का प्रयोग भी आरंभ कर दिया। पशुपालन कैटल रियरिंग। नवपाषाण काल में कृषि के साथ साथ मनुष्य के द्वारा पशुपालन भी आवश्यक हो गया। इतिहासकारों का मानना है कि मनुष्य ने सबसे पहले कुत्ते की उपयोगिता को समझते हुए इसे पालना आरंभ किया। कुत्ते की सहायता से मनुष्य शिकार करता था। कुला मनुष्य की रात के समय हिंसक जानवरों से रक्षा भी करता था। जब मनुष्य के घरों और खेलों के पास घरेलू पशु घूमने लगे तो उसने पशुओं के महत्व को भी जाना। ऐसा माना जाता है कि शुरू में मनुष्य ने जानवरों के बच्चों को अपने पास रखना आरंभ किया होगा और भूख लगने पर उन्हें मारकर खाने के प्रयोग में लाता होगा। धीरे धीरे उसने गाय, बैल, भेड़, बकरी, भैंस, सुजा, कुत्ता आदि पशुओं को पालना आरंभ किया। इन पशुओं से वह दूध तथा मांस आदि प्राप्त करता था। बैलों की सहायता से यह कृषि आदि के कार्य करता था। नवपाषाण काल में पशुपालन व्यवसाय का रूप धारण कर चुका था। पशुओं के रेवड़ बनने से पशुचारी कबीले अस्तित्व में जाए। कबीले के लोग बड़े दृष्ट-पुष्ट होते थे क्योंकि अब उन्हें दूध, दही, मक्खन के अतिरिक्त मांस भी भरपूर मात्रा में प्राप्त होता था। एट निवास स्थान हाउसेस। नवपाषाण काल में कृषि के आरंभ हो जाने से मनुष्य के इधर उधर भटकने के दिन समाप्त हो गए।
अब उसने स्थायी रूप से एक जगह रहना आरंभ कर दिया। ये मिट्टी तथा घास फूस की झोपड़ियां बनाकर रहने लगा। कुछ ऐसे अवशेष प्राप्त हुए हैं जिनसे अनुमान लगाया जाता है कि स्विट्जरलैंड में मनुष्य नदी के किनारे झोपड़ियां बनाकर रहता था। भारत से भी मेहरगढ़ आदि स्थानों से नवपाषाणकालीन झोपड़ियां मिली हैं। आरंभ में एक दो ही झोपड़ियां या घर होते थे, परंतु धीरे धीरे मोहल्ले तथा गांव अस्तित्व में आने लगे। कुछ वर्षों के पश्चात मनुष्य ने मकानों अर्थात घरों में ईंटों का प्रयोग करना आरंभ कर दिया। कालांतर में धीरे धीरे नगर भी अस्तित्व में आने लगे। पाँच। ग्राम्य जीवन का उदय ओरिजिन ऑफ विलेज लाइफ। नवपाषाण काल में मनुष्य ने बस्तियां बनाकर गांवों में निवास करना आरंभ कर दिया था। कृषि तथा पशुपालन करने से मनुष्य की भोजन के लिए शिकार पर निर्भरता कम हो गई। अब उसने स्थायी रूप से निवास करना आरंभ कर दिया। उसकी भोजन की आवश्यकता की पूर्ति कृषि तथा पालतू पशु पूरी कर देते थे। अतः उसने अपने खेतों के पास ही घास फूस तथा मिट्टी की झोपड़ियां बना लीं। नवपाषाणकालीन खाद्य उत्पादक की बस्तियां भारत तथा पश्चिमी एशिया, सीरिया व फिलिस्तीन से प्राप्त हुई हैं। इन स्थानों से मिले अवशेष लगभग बारह हजार वर्ष पुराने हैं। भारत में मेहरगढ़ नामक स्थान से नौ हजार वर्ष पहले की ग्रामीण बस्तियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं।